साथियों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए साथियों, एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा_तीसरी पर्यावरण अध्ययन के महत्वपूर्ण पाठों को हल करते हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पाठ का नाम है आओ बर्तन बनाएँ। पहला प्रश्न है, गर्मियों के दिनों में पानी को ठंडा रखने के लिए हम पानी को नीचे दिए गए विकल्पों में से किसका किसमें रखते हैं? तो पानी मिट्टी से बने मटके में हम पानी रखते हैं, जिससे पानी ठंडा रहता है। कुम्हार चक्के से बर्तन बनाते समय बार बार हाथ अपने हाथों में पानी लगाता है, वो ऐसा क्यों करता है? तो कुम्हार चक्के से बर्तन बनाते समय बार बार अपने हाथों में पानी लगाता है क्योंकि वह मटके बर्तन को चिकनाहट प्रदान करता है ताकि मटका मजबूत बने। मिट्टी से बने बर्तनों को मजबूत बनाने के लिए कुम्हार उसे किसमें रखकर पकाते हैं? तो हमने देखा है मिट्टी से बने बर्तनों के बाद बनने के बाद कुम्हार उसे आग में पकाते हैं। फिर अगर हम बिना पके हुए मिट्टी के घड़े में पानी भरकर रात भर रखें और सुबह उठकर देखें तो आपको घड़ों में पानी भरा मिलेगा या फिर घड़ा फूटा हुआ? अपने अनुभव के आधार पर उत्तर दीजिए। तो अगर हम पानी रखेंगे उसमें, अगर कच्चा घड़ा है तो वो हमें ज़रूर ही जब हम उसको सुबह देखेंगे तो वो हमको फूटा हुआ मिलेगा। इसलिए हम हमें आग में पके हुए घड़े में ही पानी रखना चाहिए। अगला प्रश्न है, कविता की लाइन दी गई है, आइए इसके अर्थों को हम समझेंगे। खुरपी लेकर जाऊँगा, मिट्टी में खोदूँगा, कुल्हड़ में बनाऊँगा, ठंडा पानी लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। खुरपी का प्रयोग हम किस काम के लिए करते हैं? तो मिट्टी खोदने के लिए करते हैं। कुल्हड़ कौन बनाता है? तो कुल्हड़ कुम्हार बनाता है। चोंच धोकर आऊँगा, इन लाइनों में कौवे से क्या शिक्षा मिलती है? इन लाइनों से हमें कौवे से शिक्षा मिलती है कि अगर कौवा खाने के पहले अपनी चोंच धुल रहा है तो हम भी अपने हाथ भोजन से पहले धो लें या मुँह को धो लें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नीचे दिए गए शब्दों में ती में आपस में संबंध के आधार पर मिलान कीजिए। कुल्हड़, कुम्हार, मिट्टी, खदान, चोंच, कौवा, खुरपी, लो, लोहार, पानी, नदी। अगला प्रश्न है सातवें नंबर का, कुम्हार को मिट्टी से बर्तन बनाने के लिए कौन कौन से चीज़ों की आवश्यकता होती है? तो मिट्टी, पानी, मिट्टी का पहिया या कुम्हार का चाक, इसकी ज़रूरत उसको पड़ेगी, खुरपी की ज़रूरत पड़ेगी। अब हमने यहाँ पे <clears throat> कह रहा है नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखकर दी गई जगहों पर नाम लिखिए। सिर्फ मिट्टी से बनी वस्तुओं पे रंग भरना है। तो जैसे सुराही, ईंट हो गया, <clears throat> ये गिलास है, ये गमला है, ये थैला है और ये दीपक है। तो जिसमें हमने रंग भरा है मतलब वो मिट्टी का बना हुआ है। फिर है, पुराने समय में सभी घरों में प्रायः मिट्टी से बने बर्तनों में खाना बनाया जाता था। क्या आपके घरों में भी आज के समय में कुछ मिट्टी से बने बर्तन हैं? यदि हाँ तो उनके नाम लिखो। तो वस्तुओं के नाम जैसे हांडी, तवा, सुराही और मटका। उपयोग बता सकते हैं, हांडी में खाना बनाने के लिए, तवा रोटी बनाने के लिए, सुराही पानी के जग हेतु और मटका पानी रखने हेतु। इस तरह साथियों हमारे समस्त प्रश्नों के उत्तर यहाँ पे इस पाठ के कंप्लीट होते हैं। वीडियो को आपने शुरू से अंत तक देखा होगा, चैनल को भी आपने ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। धन्यवाद।